प्रखंड के तेलकथू ग्राम निवासी शिवजी यादव देश के नाम शहीद हुए हैं। हम सरकार से मांग करते हैं कि इनके परिजन को यथाशीघ्र जो राशि भारत सरकार, बिहार सरकार द्वारा दी जाती है, उपलब्ध कराया जाए और इनके नाम से इस गांव में एक स्टेडियम का निर्माण कराने का हम सरकार से, प्रशासन से आग्रह करते हैं और उनके श्रद्धांजलि सदा सुमन अर्पित करते हैं।
जिस तरह से केंद्र सरकार वादे करती है लगातार कि अब सीज़ फायर नहीं होगा, जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले नहीं होंगे, लेकिन लगातार देखा जा रहा है कि हमारे जवान हमारे शहीद होते जा रहे हैं जवान, लेकिन इस पे क्या कहेंगे आप?
देखिए, जवान शहीद हो रहे हैं, लेकिन पहले के सरकार की अपेक्षा इस सरकार में बहुत कम है।
आंकड़ा देख लीजिए ज़्यादा।
ना, आंकड़ा कम है, लेकिन अब क्या कहा जाए, नहीं ये बात नहीं, आंकड़ा कम है, लेकिन अब जो होनी है वो तो उसको टाला नहीं जा सकता है।
अच्छा, केंद्र सरकार से इनके परिवार के लिए क्या मांग करते हैं?
हम केंद्र सरकार से इनके परिजन को, इनके पुत्र को नौकरी और कम से कम पचास लाख रुपया की मांग करते हैं।
अच्छा, पचास लाख की मांग करते हैं। और जो हमारे सिवान ज़िले के जो युवा हैं, युवा पीढ़ी है, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देश के नाम हम लोग के मित्र भाई शहीद हुए हैं, देश के नाम पर हम अपना एक एक मित्र को प्रेरणा देंगे कि देश के नाम शहीद हुए हैं, इनको इनसे प्रेरणा लेने की ज़रूरत है और देश सेवा करने की ज़रूरत है। प्रभुनाथ यादव, मुखिया, ग्राम पंचायत राजपकड़ी और हसनपुरा के मंडल अध्यक्ष।
कि आज परिजनों से आप मिलने आए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये हमारे घर परिवार के लोग हैं। शिवजी यादव का आतंकियों द्वारा श्रीनगर में आठ दिन पहले उनको आतंकियों द्वारा गोली लगा, आ परसों उनका डेथ हो गया। मैं उनकी आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि जहां उनकी आत्मा हो उनको शांति प्रदान करे। तेलकथू निवासी, जिले के तेलकथू ग्राम है, हसनपुरा प्रखंड के रामाशीष यादव उनके पिता हैं, बुजुर्ग हैं, हम लोग के गार्जियन हैं। उनके लड़का थे शिवजी यादव, जो कि एएसआई पद पर बीएसएफ में कार्यरत थे। रह गई बात, आज हुजूम देख रहे हैं, एक एक तेलकथू गांव के लाल ने देश के लिए अपना प्राण न्यौछावर कर दिए। मैं उनको श्रद्धा सम्मान अर्पित करता हूं। और जो होना था हो गया। आज है बीसों पच्चीसों हज़ार लोग जुटे हैं उनको सलामी देने के लिए। मैं देश के रक्षा मंत्री और बिहार के मुख्यमंत्री और सिवान के जिला पदाधिकारी से मैं मीडिया के माध्यम से मांग कर रहा हूं कि यहाँ पर तेलकथू ग्राम में उनके नाम पर एक स्टेडियम बनवाएं।
उसके बाद से जो यहाँ का ब्लॉक हसनपुरा है, थाना हसनपुरा है, तो जो अरंडा से तेलकथू पथ है टड़िला होते हुए इस रोड का मरम्मत करा करके आ इस रोड का नाम शहीद शिवजी पथ का रखने का काम करे और परिवार को जो बच्चे हैं, उनके बीवी है, उनको पढ़ाई लिखाई परवरिश का व्यवस्था करे ज़िंदगी भर और एक करोड़ रुपया तत्काल मुआवजा दे परिवार के लोगों को। मेरी यही मांग है।
और आज हमारे सिवान ज़िले का एक बेटा शहीद हो गया देश के लिए, तो आप जो युवा हैं हमारे ज़िले के, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
युवा का तो खुलेआम है, लोग तो रोड पर रोज बीस आदमी मर रहा है, कुत्ता सियार के ज़िंदगी मोटरसाइकिल लेकर के लड़ा दे रहा है, मर जा रहा है, उसको कौन जानता है। वो आज ये शिवजी यादव ने वीरता प्राप्त कर लिए देश के, देश के लिए, ये गौरव की बात है। मैं युवाओं से कहूँगा कि आप लोग इसी पद पर जाए और वहाँ गोली खाकर मरे, ये वाला नीचे वाला ज़िंदगी नहीं मरे, उसको कौन जानता है। आज देख लीजिए पूरा इलाका हुजूम आ गया है आज। हाँ मैं उस, हाँ।
देश के प्रधानमंत्री हमेशा वादे करते हैं कि अब बॉर्डर पे सीज़ फायर नहीं होगा, आतंकी हमले नहीं हो पाएगा, लेकिन देखा जा रहा है लगातार आतंकी हमले होते हैं और हमारे सेना मारे जाते हैं, उसमें शहीद हो जाते हैं, इस पे क्या कहेंगे?
प्रधानमंत्री जो कहते हैं उसके उल्टा होता है। उसने तो कहा कि मैं युवाओं को हर एक साल 2014 में से आए हैं कि हर एक साल युवाओं को दो करोड़ नौकरी देंगे, हर एक साल दो को नौकरी दिए हैं, हर एक व्यक्ति के खाते पर पंद्रह पंद्रह लाख रुपया आएगा, काला धन वापस आएगा, भ्रष्टाचार दूर होगा, उसके बाद से आपको कल कारखाने खुलेंगे, कुछ भी हुआ सब जुमला निकल गया। यहाँ पर बिहार में अगले साल दो हज़ार बीस के जो विधानसभा चुनाव हुआ, नीतीश कुमार जी कहे कि मैं हर एक साल उन्नीस लाख रोजगार शपथ लेते देंगे, कहाँ दिए? एक भी नहीं दिए। सबका हालत वही है, हॉस्पिटल का हालत वही है, उसके बाद पढ़ाई लिखाई का हालत वही है, भ्रष्टाचार है, कहीं ऑफिस में जाइए इन लोगों का यही काम है, जो कहते हैं वो करते नहीं है, सब जुमला है। महंगाई देखिए, महंगाई दो सौ रुपया करू तेल, सौ रुपया डीजल पेट्रोल, ओकरा बाद से कोई हरा सब्जी सौ चालीस रुपये के नीचे नहीं है, है? तो ये ऊपर से नीचे ले सिर्फ जुमलाबाज है, कुछ करते नहीं है। आप, आप आपने सवाल किया कि बोले थे कि हम आएंगे तो एक भी जवान नहीं शहीद होंगे। आ, आ, जो, जो हमला हुआ दो, दो हज़ार उन्नीस में, जो कब चालीस जवान मरे थे वहाँ पर, क्या किए? कुछ नहीं किए। और रोज रोज मारे जा रहे हैं, रोज मारे जा रहे हैं। अब यही हमारे, हमारे यही घर है, शिवजी यादव मारे गए, आ झूठो करके जुमला कि एक भी मर्डर नहीं होगा, आ रोज हो रहा है, रोज हो रहा है। तो ये, ये, ये कोई प्रधानमंत्री सही नहीं है, इनको जवाब देगी दो हज़ार चौबीस में जनता। मैं अश्वत्थामा यादव, युवा राजद प्रदेश सचिव बिहार।
सबसे पहले तो नमस्कार प्रणाम। मैं सभी यहाँ आए हुए सारे लोगों का मैं अभिनंदन करता हूँ। और रही बात कि इनके परिजनों को तो सबसे पहले तो बहुत ही दुख की बात है और साथ साथ अगर हम बात करें तो बहुत ही गर्व की बात है। हमें फ़ख्र होना चाहिए कि हमारे गांव का एक ऐसा व्यक्ति जो अपने देश के लिए जान अर्पित करके आया हो और बहुत ही एक तरह से गर्व की बात है हमारे गांव के लिए। और परिजनों से मैं कहूँगा कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो होता ही रहता है, इससे आदमी को ये नहीं होना चाहिए। हमें ये भी सोचना चाहिए कि हम जिस जिस बेटे को पैदा करके और भारत का काम के लिए हमने भेजा हुआ है, उसमें अपना जान गंवाया है, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए गर्व की बात है। और परिजनों की बात रही तो परिजन मैं कहूँगा कि दुख की घड़ी आती है, दुख की घड़ी में आदमी थोड़ा सा नर्वस तो हो ही जाता है और बाकी सब जानती हैं। जी।
अच्छा, अपने इनके परिजनों के लिए क्या सरकार से मांग करते हैं?
जी, मेरा मेरा मांग क्या है, सबको सबका हक है, सब बोलने चाहिए, सारे लोगों का ये कहना चाहिए। मैं सरकार से मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर इस तरह का ये हुआ है तो कहीं ना कहीं सरकार इनके घर में, इनके परिवार में जो लोग हैं उनकी जगह पे नौकरियाँ होनी चाहिए और जो शिष्टाचार के अनुसार जो भी चीज़ें मांग होनी चाहिए, जो भी चीज़ें सरकार देती है सही रूप से इनके पास पहुँचना चाहिए।
और इनके नाम पर कोई सरकारी संस्था या स्कूल हो या कॉलेज हो, जो भी स्टेडियम हो, होना चाहिए ये अपने गांव के लिए। जी जी, हम तेलकत्थू के हैं। जी, इनके लिए हम लोग पूरा गांव से या पूरा देश से मांग कर रहा है कि इनके नाम पर कुछ ना कुछ शहीदों के नाम पर होना चाहिए। जी जी, इकरामुल हक।
जी, मैं तौहीद ज़िया तेलकत्थू पर सरपंच। जी।